नमस्कार, आज kahani gold में सुनिए आशा पाण्डेय जी की लिखी कहानी ममता। आज अम्मा बेहद खुश हैं। उनके बेटे की चिट्ठी आई है कि वह दादी बनने वाली हैं। कितने वर्षों से ये सुनने के लिए उनके कान तरस रहे थे, कितने पत्थर पूजे थे, कितनी मनौतियाँ मानी थीं, तब कहीं जाकर आज ये दिन आया है। अम्मा दौड़ दौड़ कर सबको ये समाचार सुना रही हैं। अरे बबुआ, अब तुम जल्दी ही चाचा बनने वाले हो, भतीजे को सुनाने के लिए कुछ कहानी वहानी सीख लो। और मुनिया तो बुआ बनेगी तो भी क्या ऐसी ही नकचड़ी जैसी रहेगी? अरे थोड़ा शांत स्वभाव की बन, नहीं तो बाबा तू तो जरा जरा सी बात पर भतीजे को मारेगी। अम्मा इतने विश्वास से भतीजे शब्द का प्रयोग कर रही हैं जैसे भगवान के यहाँ से संदेशा आया हो कि बेटा ही होगा। आज अम्मा को बहुत काम है। बबुआ की माँ से जिठानी का रिश्ता है, तो पीपल के पेड़ के पास वाली बूढ़ी अम्मा सास जैसी हैं। गांव में और भी कई घर हैं जहां अम्मा की सास ननद जेठानी मौजूद हैं। सबके पैर छूने जाना है। न जाने किसके आशीर्वाद से आज ये दिन आया है। वैसे गांव में अम्मा का सगा कोई भी नहीं है। उनका खुद का बेटा भी अपनी बीवी के साथ शहर में रहता है। बेटे के शहर जाने के बाद से अम्मा और रामनाथ बाबा दोनों अपने घर में अकेले ही रहते हैं। लेकिन अम्मा का दिल इतना बड़ा है कि पूरा गांव उसमें अपने नज़दीकी रिश्ते के साथ समा सकता है। ममता की ऐसी मूरत कि गांव का हर बच्चा उन्हें अपनी औलाद लगता है। क्या मजाल कि अम्मा के रहते पड़ोस वाला रामू बिना खाए ही स्कूल चला जाए या फिर शंकर की बेटी बिना तेल चोटी के गांव में घूमे। सबके लिए उनका दिल खुला है, बदले में किसी से कोई उम्मीद नहीं। किसी ने हंसकर बात की तो भी अपना, नहीं बात की तो भी अपना। वैमनस्य या विरोध शब्द का जैसे उन्हें ज्ञान ही नहीं है। अम्मा की इतनी भागदौड़, हर किसी की सेवा सहायता रामनाथ बाबा को कम सुहाती है, इसलिए रामनाथ बाबा हमेशा अम्मा को समझाते हैं। कभी कभी तो दोनों में अच्छी कहासुनी भी हो जाती है। अभी कल ही तो बाबा अम्मा से कह रहे थे, श्रीकांत की अम्मा तुम पूरे गांव का जिम्मा क्यों लिए रहती हो? अपने घर का काम करके कुछ देर आराम किया करो। इस उम्र में इतनी भागदौड़ ठीक नहीं। लेकिन तुम्हें तो कभी किसी का पापड़ बनाना रहता है तो कभी किसी की बड़ी, किसी की बहू बीमार है तो किसी का बेटा परदेश से आया है। सारा भार तुम्हारे ही ऊपर है। बस तुमसे तो कोई प्यार से बोल भर दे कि तुम उड़ेल देती हो अपनी ममता की गागर। अम्मा कहाँ सुनने वाली थी। उनका दिल और दिमाग इतना संकरा नहीं था। अम्मा ने रामनाथ बाबा से कह दिया, देखो जी, हम दो जन के लिए बनाने खाने में समय ही कितना लगता है। खाली पड़े पड़े घर में कुढ़ते रहने या फिर गांव भर की बेटी बहुओं की बुराई करने से तो अच्छा है कि सबको अपना समझकर उनके बीच हंसते हंसाते दिन बीत जाएं। जिंदगी में रखा ही क्या है, अपना बेटा भी तो दूर है। वक्त ज़रूरत यही लोग हमारे काम आएंगे। कल को जब मरेंगे तो रोने वालों की कमी नहीं रहेगी।
वैसे जानने को तो रामनाथ बाबा भी जानते थे कि मेरे कहने सुनने का कुछ असर उन पर नहीं पड़ेगा। अम्मा भीतर से जितनी भावुक हैं, उतनी ही सख्त और सजग भी। किसी के कहने सुनने से उनकी भावुकता में कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसा प्रेम, ऐसा अपनापन किस काम का कि रामनाथ बाबा कुछ बोल दें तो अम्मा पीछे हो जाएं। जब कदम बढ़ाया है तो सख्ती से, सजगता से अंत तक उसका निर्वहन भी करना है। गजब का दिल पाया है अम्मा ने। वैसे अपने घर को बिलखता छोड़ सिर्फ नाम के लिए समाज सेवा करने वाली समाज सेविकाओं जैसी नहीं है अम्मा। अपने घर को बड़े यंत्र से संभाला है अम्मा ने, कोई कसर नहीं छोड़ी। इसलिए रामनाथ बाबा भी यद्यपि अम्मा को बाहरी झंझट में न पड़ने की हिदायत देते थे, किंतु मन ही मन पत्नी के विशाल हृदय को देख गर्वित होते थे। आज उन्हीं अम्मा के घर खुशी का इतना बड़ा पैगाम आया है। इधर दस पंद्रह दिन से अम्मा कुछ कम दिख रही थी। कल मैंने पूछ ही लिया, अम्मा आजकल आप कहाँ रहती हैं, बहुत कम दिखती हैं। अम्मा तुरंत धोती समेटते हुए मेरे पास बैठ गई थी, जैसे उन्हें इंतज़ार ही था कि कोई उनसे उनकी व्यस्तता का कारण पूछे, और फिर पूरे पंद्रह दिन का ब्यौरा दे डाला था उन्होंने। क्या करती मुन्ना की बहू, अब ज़्यादा समय ही कहाँ है कि बैठकर दिन बिताऊं। बहू को बच्चा होने में सिर्फ दो महीने ही तो बचे हैं। अब जब इतने दिन पर हरियाली आई है तो नेग मांगने वाले नेग मांगेंगे ही, उसकी व्यवस्था तो करनी ही पड़ेगी। ना उन कह रही थी कि अम्मा खाली धोती से काम नहीं चलेगा, एक आध सुनहली चीज पहनूंगी। अब ना उनको दूंगी तो बनिया जो मेवे की थाल लगाएगा वह भी तो ठनगन करेगा। भले ही हरखू नाडा नहीं काटेगी, लेकिन नेक तो उसे भी चाहिए। अब नर्स और अस्पताल का फैशन हो गया है तो उसमें हरखू का क्या दोष। एक सुलझे विचारक की मुद्रा में बोल गई थी अम्मा। फिर थोड़ा सा रुककर सोचते हुए आगे बोली, बहू के लिए सोट के लड्डू की व्यवस्था भी करनी है। कल गणपत के यहाँ गई थी, शुद्ध घी के लिए बोल आई हूँ। कह रहा था कि सबको सौ रुपये किलो देता हूँ, तुम्हें सत्तर लगा दूंगा। मैंने उससे कह दिया कि मैं पैसे की कोई कोर कसर नहीं रखूंगी। हाँ, माल शुद्ध होना चाहिए। अब का खाया पिया ही काम आता है, नहीं तो शरीर टूट जाता है। सो तो है अम्मा, अब आप हैं जो बहू की इतनी जतन कर रही हैं, हर सास ऐसी नहीं होती है। श्रीकांत भैया की बहू किस्मत वाली है जो आपको सास के रूप में पाई है। अपनी प्रशंसा सुनकर अम्मा के चेहरे पर गुलाबी रंगत आ गई। फिर मुस्कुराते हुए वह अपनी आगे की तैयारी बताने लगी। मोती सुनार के यहाँ भी मैं गई थी, वह भी उधारी में दो चार जोड़ चांदी की पायल देने को तैयार हो गया है। अब मुन्ना की बहू सबको सुनहले की आशा है, तो कम से कम चांदी का तो दे ही दूं। नाती के लिए सोने की चेन बनाने को भी बोलाई हूँ। दो चार जोड़ी कपड़े भी तो लेने पड़ेंगे, आखिर दादी हूँ मैं। मैंने कहा, अम्मा इन सब कामों के लिए श्रीकांत भैया पैसे देंगे ही, तुम क्यों इतनी चिंता कर रही हो, सब हो जाएगा।
अम्मा अपने सिर से खिसकती हुई धोती को ऊपर खींचते हुए बोली थी, मैं श्रीकांत के भरोसे थोड़े बैठूंगी बहू, उसकी भी कौन सी बड़ी नौकरी है। शहर का खर्चा तो जानती ही हो, गांव जैसा कहाँ है कि कोई आया तो गुड़ पानी देकर फुर्सत मिले। फिर शहर में भी तो उसके यार दोस्त खाने खिलाने को कहेंगे, दोनों जगह का खर्च वह कैसे कर सकेगा। यहाँ का तो सब मैं ही संभालूंगी। अपने बाबा को तो जानती ही हो, दुनिया इधर की उधर हो जाए उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं सलाह मशवरा करती हूँ और वो हैं कि हाँ हूँ कहकर बात को टाल देते हैं। अचानक अम्मा का चेहरा कुछ दुखी हो गया। नम आँखों को पोंछते हुए बताने लगी, कल श्रीकांत की चिट्ठी आई थी, बहू सौर के लिए मायके जाएगी, यहाँ उसकी देखभाल नहीं हो पाएगी। फिर जैसे खुद को ही समझाते हुए बोली, वहाँ उसकी माँ है, देखभाल कुछ अधिक जतन से होगी। श्रीकांत ने भी सोचा होगा कि हमारे अम्मा बाबूजी क्यों परेशान हो, दौड़ धूप अलग से करनी पड़ेगी, पैसा अलग खर्च होगा, इसलिए वह भी उसके मायके जाने पर राजी हो गया होगा। और मुन्ना की बहू ससुराल ससुराल ही होती है। मैं जितना भी उसे काम न करने को कहूँगी लेकिन वह मानेगी नहीं। मेरा ही लिहाज उसे आराम नहीं करने देगा। अच्छा हुआ जो श्रीकांत ने उसे मायके भेजने को सोचा। अम्मा के चेहरे पर संतोष झलक रहा था। अचानक अम्मा कुछ याद करते हुए जल्दी से उठ गईं। चलूं बहू, बहुत काम है। बच्चा भले ही उसके मायके में हो, बरही तो यहीं होगी, उसका तो सब करना ही है। कहकर तेज कदमों से अम्मा आगे की व्यवस्था करने चली गईं। इंतजार की घड़ी बीती। श्रीकांत को सचमुच बेटा ही हुआ। अम्मा के घर में बधाई देने वालों का तांता लग गया। हमेशा शांत रहने वाले रामनाथ बाबा भी दौड़ दौड़ कर सबका स्वागत कर रहे थे। अम्मा के चेहरे पर तो खुशी के हजारों हजार दीप जगमगा रहे थे। वह दौड़ दौड़ कर सबको मिठाई खिला रही थी। कोई बुआ बनने का नेक मांग रही थी तो कोई दीदी बनने का। अम्मा किसी को नेक देने की हामी भर रही थी तो किसी को यह बता रही थी कि उनका हक उस बच्चे पर अम्मा से पहले है। बगल वाली हीरा की काकी ने पूछा, बरही कब कर रही हो? क्या सवा महीने तक बहू मायके में ही रहेगी? अम्मा ने झट उत्तर दिया, नहीं दीदी, सवा महीने वहां रहेगी तो मैं नाती को देखे बगैर कैसे रह पाऊंगी। कल पहले श्रीकांत के बाबूजी को भेजूंगी, फिर दस पंद्रह दिन बाद कोई अच्छे से साय देखकर उसे बुला लूंगी। रात हो गई थी, सब अपने अपने घर जा चुके थे। अम्मा घर का काम निपटाकर सोने की तैयारी करने लगी। बिस्तर पर लेटी तो, लेकिन आज अम्मा को नींद नहीं आ रही थी। वर्षों से सजोया हुआ सपना आज साकार हो गया था। चेहरे पर इंतजार खत्म होने का तृप्ति भाव था और मन में बरही कार्यक्रम की उधेड़बुन। दिल पोते के काल्पनिक चेहरे पर टिका हुआ था। कैसा दिखता होगा वह?
ज़रूर श्रीकांत जैसा ही होगा। उन्हें अट्ठाईस साल पहले का नन्हा, प्यारा गोल मटोल, आंखों वाला श्रीकांत याद आ गया। कितना प्यारा था श्रीकांत, सफ़ेद रुई के फाहे जैसा। वह तो लोहबान के धुएं से सेकते सेकते उसका शरीर ललछर पड़ गया था। सिर में नरम नरम काले बाल, साक्षात कन्हैया दिखता था। अम्मा को लगा श्रीकांत उनके बगल में लेटा हुआ किहाँ किहाँ कर रहा है, ठीक अट्ठाईस साल पहले जैसा। समय इतनी जल्दी बीत गया। वही नन्हा श्रीकांत आज बाप बन गया है, एक सुंदर से बेटे का बाप। हाँ, सुंदर ही होगा उनका पोता। आखिर उनकी बहू भी तो लाखों में एक है। वह जिसको भी पड़ा होगा, लेकिन होगा सुंदर ही। अम्मा को पूरा भरोसा है। उस रोज अम्मा अपने घर के आंगन में कुछ उदास बैठी थी। मुझे लगा शायद तबीयत ठीक नहीं होगी, इसलिए पास जाकर हालचाल पूछने लगी। बहुत यत्न से रोके गए उनके आंसू मुझे देखते ही लुढ़क पड़े। आंखों को पोंछते हुए बताने लगी, आज श्रीकांत की चिट्ठी आई है। बहू के मायके वाले बरही अपने ही घर में करना चाहते हैं। लिखा है कि इतने दिन से सेवा सहायता कर रहे हैं, अगर बरही के लिए अपने यहाँ बुला लूँगी तो उन लोगों का मन टूट जाएगा। सरोज की माँ को नाती की बड़ी आस थी, अब जब वह पूरी हो गई तो उनसे बरही का हक मैं कैसे छीनूं। उसने आगे लिखा है कि वह शहर से सीधे वहीं चला जाएगा और यहाँ से बाबूजी को भेज देना। श्रीकांत के बाबूजी तो चिट्ठी पढ़ते ही नाराज़ हो गए, लेकिन मैंने उन्हें समझाया। मन तो मेरा भी बहुत दुखी हुआ, लेकिन बहू श्रीकांत ने ठीक ही लिखा है कि आखिर परेशानी तो उन लोगों ने उठाई, फिर खुशी मनाने का हक उनसे क्यों छीने। तुम्हारे बाबा के हाथों बच्चे का कपड़ा और चेन भेज दूंगी। फिर बहू शहर जाने से पहले तो यहाँ आएगी ही, तब गाना बजाना करके मैं भी अपना शौक पूरा कर लूँगी। अम्मा मंत्रवत कह गई थी। उनकी आवाज़ में न तो कोई जोश था न उत्साह। दिल की लाचारी तथा पीड़ा के भाव स्पष्ट झलक रहे थे। मैं अम्मा के अब तक के उत्साह तथा इस हताशा का मन ही मन आकलन करने लगी। अम्मा की ममता धोखा खा गई। कई दिनों से अम्मा को देखा नहीं। उनसे मिलने जाने की सोच ही रही थी कि रामनाथ बाबा आ गए। मुझे लगा श्रीकांत भैया की बहू घर आई है, यह संदेशा देने आए होंगे। लेकिन आते ही वह छीड़ आवाज में बोले, मुन्ना की बहू अपनी अम्मा को समझाओ, कल से खाना नहीं खाई है। मैंने कारण पूछा तो बाबा ने बताया, कल श्रीकांत ससुराल से ही अपनी बहू तथा बच्चों को लेकर शहर चला गया। कह रहा था कि छुट्टी नहीं है, यहाँ आने पर चार पाँच दिन बेकार चले जाते, सो फिर कभी लंबी छुट्टी लेकर आराम से आएगा। मैं अम्मा के पास आ तो गई, लेकिन समझ नहीं पा रही थी कि पेड़ से टूटे हुए सूखे पत्ते को भला कैसे सहारा दे पाऊंगी। मैंने अम्मा की तरफ एक दर्द भरी दृष्टि डाली।
उनके चेहरे पर की अव्यक्त पीड़ा मुझे साफ दिख रही थी। वह लगभग कराहती हुई आवाज में बोली, श्रीकांत दो चार दिन के लिए आकर मुझे मोह में नहीं डालना चाहता था, इसलिए फिर कभी लंबी छुट्टी लेकर आएगा। बहुत प्यार करता है मुझे। वह तो बच्चे को देखने का बहुत मन था, इसलिए मैं दुखी हो गई थी। मैं हतप्रभ थी। ममता की इस मूरत को भला मैं क्या समझाऊं। समझना तो श्रीकांत जैसे बेटों और सरोज जैसी बहू को चाहिए, जो माँ की निश्चल ममता को ठग लेते हैं। वैसे मन ही मन समझ अम्मा भी रही थी बेटे के प्यार को, और समझ मैं भी रही थी अम्मा की विवशता को। अभी आप सुन रहे थे आशा पाण्डेय जी की लिखी कहानी ममता।